दोस्तों नमस्कार। अगर आपने 21 दिसंबर 2023 का अगर मेरा वीडियो नहीं देखा है तो कृपया एक बार जरूर देख लें। 21 दिसंबर 2023 को मैंने एक बात कही थी और स्टेट वाइज एनालिसिस किया था कि जो INDI alliance है इसका भविष्य अंधकार में है। जैसे जैसे सीट बंटवारे के दिन पास आएंगे वैसे वैसे झगड़े बढ़ेंगे। आज वही चीज हमारे सामने बंगाल से आ गई है, जहां पे ममता बनर्जी ने साफ कह दिया है कि मैं दो सीट से ज्यादा कांग्रेस को नहीं देने वाली। दूसरी तरफ टीएमसी ने बहुत क्लियरली ये बोल दिया है कि जो इंडिया गठबंधन है ना उसमें कोई नेता है, ना वहां कोई रणनीति है, ना वहां कोई प्रोग्राम है, लेकिन हम पूरे देश में चुनाव लड़ेंगे और वो भी बीजेपी के खिलाफ, मोदी सरकार के खिलाफ। दोस्तों शायद ये उनका कहना इसलिए मजबूरी है क्योंकि वो नहीं चाहती कि उनके ऊपर इस बात का ठीकरा फोड़ा जाए कि INDI alliance में विघटन का कारण ममता बनर्जी है। आपको याद होगा जब पिछली मीटिंग हुई थी दिल्ली में, तब उन्होंने जो कांग्रेस की तरफ से जो उनके लीडर हैं पार्ल-, पार्लियामेंट में, उनका नाम प्रपोज किया था खड़गे साहब का कि इनको प्रधानमंत्री का चेहरा बनाना चाहिए, लेकिन वो पीछे हटे। उन्होंने कहा नहीं, हम बगैर लीडर के चुनाव लड़ेंगे, पहले हम सीटें इकट्ठी कर लें, बाद में देखेंगे नेता कौन होता है। तो ये आज तंज कस के ममता बनर्जी ने साफ कह दिया कि एनडी अलायंस, इंडिया अलायंस जिसको हम बोलते हैं, वो उसमें ना नेता है, ना उसमें कोई नीति है, ना वहां पे कोई प्रोग्राम है, ना कोई रणनीति है, लेकिन हम पूरे देश में चुनाव लड़ेंगे। जब ये बात पूरी तरह से लॉजिकल नहीं लग रही थी तो सीपीएम से पूछा गया कि क्या बंगाल में आप लोग INDI alliance के साथ मिलके चुनाव लड़ेंगे, तो उन्होंने साफ-साफ कह दिया कि देखिए हमारे लिए बीजेपी और तृणमूल कांग्रेस मतलब ममता बनर्जी की पार्टी दोनों ही अछूत हैं, हम दोनों के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे। अगर हमने ममता बनर्जी के साथ मिलकर चुनाव लड़ा तो ये हमारी पार्टी के लिए सुसाइडल होगा और जो हमारा कैडर है उसको ये मंजूर नहीं होगा। मैंने अपने वीडियो में इसी बात को बार-बार कहा था कि अगर पॉलिटिकल लीडर्स भी चाहें तो एक साथ बैठ सकते हैं, लेकिन कैडर एक साथ नहीं बैठेगा, जो नीचे कार्यकर्ता हैं वो एक साथ नहीं बैठेंगे, क्योंकि पूरी जिंदगी जिसके खिलाफ आपने प्रचार किया, एक दूसरे के विरोध में नारे लगाए, एक दूसरे के खिलाफ बहुत सारी जगह पे हिंसक झड़पें भी हुई, आज अचानक क्योंकि नेताओं को कुर्सी चाहिए इसलिए कैडर अपने गिले शिकवे भूल के एक साथ बैठ जाएगा, ऐसा होता नहीं।
तो 21 तारीख के वीडियो में जो मैंने कहा था वो बंगाल के लिए बहुत क्लियर चीज सामने आ गई। दोस्तों, बंगाल अकेला राज्य नहीं है, हालांकि विघटन का बिगुल वहां बज चुका है। अब इसके बाद नंबर आएगा पंजाब और दिल्ली का। आजकल केजरीवाल साहब मौन व्रत में हैं। जब वो वापस आएंगे तो पहला उनका जो आप देखिएगा स्टेटमेंट होगा वो यही होगा कि हम सीट बंटवारे से खुश नहीं हैं, क्योंकि कांग्रेस का जो स्टेट लीडरशिप है दिल्ली में और पंजाब में, वो चाहता है ज्यादा से ज्यादा हम सीटें लड़ें। लेकिन आम आदमी पार्टी ये कहती है कि दोनों जगह पे हम बहुमत में हैं, हम डिसाइड करेंगे कि हमें कितनी सीटें देनी है। अगर कांग्रेस चाहे तो बाकी राज्यों में, जैसे गोवा है, गुजरात है, हिमाचल है, बाकी जगह पे वो हमारे से समझौता कर सकते हैं, मतलब कि अपनी सीटें वो कुछ हमें दे सकते हैं। इसको हम बोलेंगे गठबंधन की राजनीति। अगर हम यही फॉर्मूला अगर केरल में अपनाएं तो क्या ये कम्युनिस्ट पार्टी जो बंगाल में कांग्रेस के साथ नहीं आना चाह रही है, क्योंकि उन्होंने कांग्रेस को साफ कह दिया कि आप इस बात का चुनाव करें कि आपको ममता बनर्जी के साथ जाना है या हमारे साथ आना है, क्योंकि हम ममता बनर्जी के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे। तो क्या ऐसा हो सकता है कि सीपीएम बंगाल में तो ममता बनर्जी के खिलाफ चुनाव लड़े और फिर केरल में गठबंधन में शामिल हो जाए और कांग्रेस के साथ मिलकर चुनाव लड़े? कितना विचित्र स्थिति होगी, क्योंकि इनको खुद नहीं पता कि ये अपने किस प्रोग्राम के तहत क्या चुनाव लड़ रहे हैं। अब आते हैं तमिलनाडु को लेके। क्या डीएमके, जब बंगाल में ममता दीदी तैयार नहीं हो रही हैं तो क्या डीएमके के स्टालिन साहब तैयार हो जाएंगे कि आप बंगाल में आइए? क्या कांग्रेस को वो घुसने के लिए जगह देंगे ताकि विधानसभा में उनका बाद में नुकसान हो? ये बात भी सोचने की है। ये स्थिति आने वाले दिनों में हमें बिहार में देखने को मिलेगी। क्या लालू प्रसाद और नीतीश कुमार क्या ये चाहेंगे कि कांग्रेस बिहार में वापस घुसे? क्या यही स्थिति यूपी में नहीं होगी, जहां पे समाजवादी पार्टी पूरी जिंदगी कांग्रेस के खिलाफ लड़ती रही और जब गठबंधन की राजनीति आएगी तो वो ये कहेंगे कि नहीं, हम कांग्रेस को लेके चलना चाहते हैं साथ में। क्या ये लॉजिकल लगता है दोस्तों? इसीलिए 21 दिसंबर को जो मैंने डिटेल्ड एनालिसिस किया था पार्टी वाइज और स्टेट वाइज, वहां आंकड़ों के हिसाब से मैंने आपको बताया था कि ये क्यों मुश्किल है कि ये जो गठबंधन की राजनीति है ये चलने वाली नहीं है। और सबसे बड़ी बात तो आज ममता बनर्जी ने कह ही दी कि ये वो गठबंधन है जिसका कोई नेता नहीं।
इसका मतलब किसी भी रूप में अगर कोई भी निर्णय लेना हो तो वो आसानी से नहीं लिया जा पाएगा। उसके लिए बार बार इनको मीटिंग बुलानी होगी बार बार उस पर डिस्कशन होगा, मनमुटाव होंगे, फिर रिकंसिलिएशन होगा, उसमें टाइम निकल जाएगा। जब टाइम निकल जाएगा तो जब बचे ही मात्र सौ दिन हैं आचार संहिता लागू होने में, उससे पहले इन सबको सब कुछ तैयारियाँ करनी है और फिर अभी बजट सेशन है और बहुत सारे स्टेट वाइज बजट्स आएँगे, ये सब हंगामे होंगे। कहने का मतलब ये है कि अभी जिस तरह से डायरेक्शनलेस, लीडरलेस जो गठबंधन चल रहा है, मुझे नहीं लगता कि इसका कोई भविष्य है। प्रॉब्लम तब भी आती है जब आप ये देखते हैं कि एक तरफ फारूक अब्दुल्ला जैसे लोग जो ये कहते हैं कि अगर कश्मीर में स्थितियाँ सामान्य नहीं हुई तो गाजा जैसी स्थिति हो जाएगी, मतलब वो देश के टुकड़े करने पे आमादा है, तो दूसरी तरफ क्या कांग्रेस उनका साथ देगी? या जब कांग्रेस राष्ट्र निर्माण की बात करेगी तो क्या 370 की धारा को वापस लिया जाएगा? क्या ये एजेंडा होगा? क्योंकि फारूक साहब तो चाहेंगे कि नई सरकार 370 को वापस ले। क्या कांग्रेस और बाकी जो देश की पार्टियाँ हैं, क्या वो उस कॉमन मिनिमम प्रोग्राम में 370 को सामने लाएँगी? इसी तरह से जो कुछ मुस्लिम एमपीज हैं, उनका ये स्टेटमेंट था कि हम वापस राम मंदिर की जगह हम चाहते हैं कि वहां पे अयोध्या में मस्जिद बने। क्या ये लॉजिकल है? कृष्ण जन्मभूमि का मुद्दा भी अभी सामने आएगा। जैसे जैसे कोर्ट्स की कार्रवाई आगे बढ़ेंगी, इसी गठबंधन में शिवसेना जैसे लोगों के लिए मुश्किलें और बढ़ेंगी कि क्या वो कांग्रेस और कम्युनिस्ट जो एंटी हिंदू स्टैंड लेके चलते हैं, क्या वो इस तरह के स्टैंड में साथ देंगे? क्योंकि दोस्तों आने वाले दिनों में 2024 में बहुत ही सेंसिटिव मुद्दे सामने आने वाले। सबसे बड़ा मुद्दा है कि आने वाले दिनों में राम जन्मभूमि का प्राण प्रतिष्ठा होगी, वहां पे ये लोग क्या स्टैंड लेते हैं, क्योंकि बयानबाजी बढ़ेगी। क्या बाकी पार्टियाँ इस मामले में अपने आप को सहज पाएँगी? ये बात समझने की। इसी तरह से 370 का मुद्दा कोर्ट में रिजॉल्व हो गया, लेकिन फारूक अब्दुल्ला साहब और उनकी पार्टी, महबूबा मुफ्ती और उनकी पार्टी इस मुद्दे को गरमाए रखना चाहते हैं। तो इंडिया का जो बाकी गुट है वो क्या इनका साथ देगा? ये भी हमें सोचना होगा। आने वाले दिनों में ज्ञानवापी पे निर्णय आने हैं, कृष्ण जन्मभूमि पे सर्वे की बात कही गई है, वो निर्णय आएँगे। उस स्थिति में क्या इंडिया ग्रुप हिंदू धर्म के खिलाफ बयान देने वाले लोग जैसे डीएम के जैसे लोग, क्या उनका साथ देगा या मेजॉरिटी वोटर्स का साथ देगा? आने वाले दिनों में कॉम्प्लिकेशंस बहुत हैं और ये समस्या और बढ़ जाती हैं जब ना आपके पास कोई लीडर है जो रिजॉल्व कर सके, मीटिंग बुला सके, ना आपके पास कोई कार्यक्रम है कि कौन सी चीज़ें हमें शामिल करनी है और कौन सी हटानी है, और ना ही आपके पास कोई रणनीति है कि आने वाले दिनों में, ताकि हम एक दूसरे पे कन्फ्लिक्टिंग बयानबाजी ना करें, तो आने वाले दिनों में जो ये महत्वपूर्ण मुद्दे हैं, चाहे वो ज्ञानवापी का हो, राम मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा का मुद्दा हो और साथ ही साथ कृष्ण जन्मभूमि, ये मुद्दों पे जो अलायंस के पार्टनर हैं वो अलग-अलग बयान देंगे। क्या वहां पे एक कॉमन रणनीति बन सकती है? क्या ये पॉसिबल है? दोस्तों, स्थिति आने वाले दिनों में बहुत कॉम्प्लिकेटेड होगी। और सबसे बड़ी बात, केजरीवाल साहब का समन अभी तीन तारीख को दोबारा है। अगर केजरीवाल अरेस्ट होते हैं तो क्या इंडिया अलायंस केजरीवाल का साथ देगा? क्या भ्रष्टाचार के मामले में वो पोजीशन ये लेगा कि भ्रष्ट मंत्रियों को छोड़ा जाए, जो मोदी ने कहा है कि हम भ्रष्टाचार को इस देश से हटाना चाहते हैं? आने वाले दिन इंडिया अलायंस के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल बने। और जो ममता बनर्जी ने कहा वो बात सही है, एक डायरेक्शनलेस, पॉलिसीलेस, स्ट्रेटेजीलेस पार्टी क्या आगे बढ़ पाएगी? मेरा तो ये मानना है पहले दिन से मुश्किल है। आपका क्या कहना है दोस्तों? कमेंट बॉक्स में अपने जवाब लिखिए और ये बताइए कि क्या जो इकतीस दिसंबर तक इनका जो सीट शेयरिंग का फॉर्मूला जो कंफर्म होना था, क्या वो हो पाएगा? क्या वो फॉर्मूला केजरीवाल को भी मान्य होगा या नहीं? क्योंकि ममता बनर्जी को तो मान्य नहीं, सीपीएम को मान्य नहीं, क्या केजरीवाल को मान्य होगा? मुझे नहीं लगता। आप अपने विचार कमेंट बॉक्स में लिखिए, इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर अभी तक नहीं किया है तो। फिर मुलाकात होगी एक और महत्वपूर्ण मुद्दे के साथ। तब तक वंदे मातरम।